वोकेब कि इस लेक्चर के अंतर हम ये 10 वर्ड्स कवर करने वाले हैं पहला मारा वर्ड है अगरेंड़िस दूसरा मारा वर्ड है अग्रेरियन नेक्ट इस अग्रेगेट, प्रोस, अग्नॉस्टिक, अग्रविट अगेन इस दियो प्राइ, एंड्रोइट, मिसेंट्री, एंड्रोजिनुस ये 10 वर्ड्स हम करने वाले हैं वोचाब के इस लेक्चर के अंदर ओके, हम सबसे पहले स्टार्ट कर रहे हैं रूट वर्ड्स से देखो, इंग्लिश में अगर कभी भी A, N, D, R लिखा है न इनका कनेक्शन आदमी से या पुरुष यान की मेल से होता है तो एंड्र का मतलब होता है मेल, अब एंड्र से पहला वर्ड पढ़ने वाले है मिस एंड्री मिस का मतलब होता है नफरत करना, इंग्लिश में मिस का मतलब क्या है नफरत करना, और एंड्र का का मतलब male, जो आदमी के जैसे है, जो human से मिलता लोलता है, उसको बोलते है android, next हमारा word है androgynous, एंडर का मतलब male होता है, और English में gyn का मतलब होता है female, तो androgynous, जिन का मतलब female हो गया, एंडर का मतलब male, जिन का मतलब female, और osuous का मतलब होता है adjective, तो अगर किसी के अंदर, आदमी के औरत के गुन दोनों ही हैं तो उस व्यक्ति को हम एंटरोजिनस बोलते हैं तो being both male and female, female is androgynous तो यह हमने एंडर रूट पड़ा, जिन रूट पड़ा एंडर का मतलब male और जिन का मतलब female next हम अपनी vocab देख रहे हैं जो हम cover करने वाले हैं वो हमारे सामने पहला हमारा word है aggrandize aggrandize को याद करने के लिए हम grand word का कह सकते हैं grand word का मतलब होता है बढ़ा तो किसी चीज़ को बढ़ा चड़ा कर बताने को बोलते हैं aggrandize करना तो इसको हम grand से आता सकते हैं दूसरा हमारा word है agrarian इसको याद करने के लिए हम समझेंगे कि इंग्लिश में जब भी A, G, R लिखा हुआ आता है ऐसे words का connection खेती बाड़ी से याने कि एग्री कल्चर से होता है तो एग्रेरियन क्या होता है खेती बाड़ी करने वाला जब भी A, G, R लिखा होता है एग्रेरियन या खेती बाड़ी से जुड़ा हुआ शब्द है एग्रेरियन नेक्स्ट हमारा वर्ड देखते है इस एग्रेगेट एग्रेगेट का आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर पाइल्स बनी हुई है इकठा करने को बोलते हैं एग्रेगेट करना अक्वूलेट करना वैं समेशन करना यहाँ पर सिनोनिम स्गेवन हैं आप देख सकते हो कि एग्रेगेट का मतलब होता है करना जोड़ना एकठा करना नेक्स्ट हमारा जो वर्ड है वो है प्रोवेस, प्रोवेस का मतलब होता है कला, यहाँ पर आप देखो सचिन दंदुलकर है और यह प्रोवेस का मतलब होता है क्रिकेट की कला, तो कोशिर को बोलते हैं और यहाँ पर फेडरल है टैनिस की कला, कला को बोलते हैं प्रोवेस, न Next वर्ड है agnostic, agnostic वर्ड बढ़ने के लिए हम नास्तिक वर्ड पढ़ेंगे Nastyk वर्ड का मतलब होता है जो के भगवान को नहीं मानता तो agnostic क्या होता है जो भगवान को नहीं मानता Next हमारा वर्ड है एग्रेवेट करना, अभी ने पढ़ा था एक वर्ड aggregate करना अभी हम next word क्या प्रठ रहे है aggravate करना फरक क्या है यहाँ पर wait है तो खराब कर देने को बत से बत्तर कर देने को aggravate करना जिससे आफिर देशकते हूँ इसका zijn खराब करना है बत्तर कर देना, खराब कर देना इसको बोलते हैं aggravate कर देना किसी क्यों मेगनिफाई कर देना बढ़ा देना यह सब एग्रेविशन होता है नेक्स्ट हमारा वर्ड है प्राए प्राए वर्ड यहां पर विराट कोली अनुश्का शर्मा कि विराट कोली का कह रहा है कि दो नोट प्राए इंटू आर परसनल लाइफ यानिकी हमारी परसनल जीवने दखल मत दो प्राए का मतलब होता है नीजी जानकारी प्राप्त करने क कोशिश करना प्राइ करना तो यह हमने लिस्ट कवर किये अपनी वोकाब की एगरेंडाइस का मतलब ब्रहातला कर बताना एगरेरियन खेती बाड़ी एगरेगेट इकठा करना प्रोवेस एगनोस्टिक प्राइए एंड्रोएट मिसेंटरी एंड्रोजिनस थैंक यू